नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो तीन और चार जनवरी के आपके राशी के महाराशी फलकी बारे में सबसे पहली दोस्तों जिनका भी यश्मे बर्चिदे है या फिर एनवर्श्री है आप शबी को मैं तरफशे टेर शारी शुप कमनाई आप दिन दुगनी रात चौगनी तरीकी करें तो आई दोस्तों से के इस वाद बात करते हैं यश्मे गरों के सिद्धी के शुओंगी क्या क्या योग बनेंगे और इन शबी का शुआ आपकी राशी पर क्या होगा किन-किन चीजों को लेकर याश्मे आपको साउतने नहीं होगा और आगर कौन-कौनशे कारी आपके लिए बाग शाली होगी दोस्तों याश्मे आपका लवलाइब के शार हेगा स्वास्त के सार हेगा किरेड के शार हेगा दोस्तों इन तीन द्रों में आपका पारवरिक जीवन के शार हेगा आरतिक सिती और धर्ण को लेकर सितियां कैसे होते दोंगे इन शबी के महत्या पूंश जार करेंगे तो दोस्तों वीडियो को बिलकुल ही मिश्ण ना करें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें दोस्तों वीडियो के अंत में बहुत ही अच्छे उपाई है जुनियाप करके इनों को और भी ज़्यादा लावकारी बना पाएंगे उससे पहले दोस्तों इन आप चल पर नए हैं कर्ष्म बाच की अमाश्याति थी रहेगी वह दोसों इन दिन मूल नामका नच्छत रहेगा वह दोस्तों दिन योग की बात करें तो दोसों ब्रिदी नामक शुभयोग और धुरूम नामका शुभयोग इस दिन रहने वाले है रावु कलकेशम में श्राम के 4 बचकर 29 मिट लेकर श्राम के 5 बचकर 49 मिट रहेगा दोस्तों ध्यान रहे आप यह है रावु कलकेशम में कोई भी शूब और महत्मुन कारें को भूल शे भी ना करें और दोस्तों चनरमाइन दिन धनुराश्य पर शंजार करेंगे रावु कलकेशम में शुबा के आट बचकर 32 मिट लेकर शुबा के नौ बचकर 20 मिट रहेगा और दोस्तों चनरमाइन धनुराश्य को प्राव्ण मंकर राश्य में शंचार कर जाएंगे वे दोस्तों आगरे दिन 4 जनुवरी की बात करें तो दोस्तों मंगलवार के दिन होगा द्विवत्य अतिती उत्राशाड़ा नचस्टर वर दोस्तों बज़रणाम का शुभिग रहेगा राव कलकर शमें शाम के 3 बचकर 11 मिट चले कर शाम के 4 बचकर 30 मिट रहेगा और दोस्तों चन्रमा जो है मकर राशी पर ही शंचार करेंगे तो आई दोस्तों बात करते हैं तीन रों की जो गरहों की चिती है और चन्रमा का जो गोसर है आपकी राशी पर क्या क्या परभाव लेकर आती है चलिए दोस्तों बात करते हैं पूरे विस्तार्शी दोस्तों यह समय यदि आप करियर क्यों और उनमुक हैं तो आपको खुब सारे अफसर मिल सकते हैं परिविछेग विकास पत को आगे बढ़ाने के लिए आपको मदद की पेशकर्ष करेंगे और आपको उसे दोनों हाथों से पकड़ना चाहिए आपके परिवार की आमदने भी बढ़ेगी और समाज में रुदवा भी बढ़ेगा वह दोस्तों नेगेटिव के गर बात करें तो यह समेश शकर्मी थोड़े पेचीदा हो सकते हैं और आपको कुछ चतुर्थे के साथ उनसे निपढ़ना होगा कारे अस्तलफर शभी के साथ कुछ स्वहर्थ पूर्ण सम्मद बनाए रखने में कोई बुराई नहीं है दोस्तों बड़े भाईयों बेहनों का शमानी रूप से कुछ कश्ट हो सकता है दोस्तों यह समें उनसे आपके सम्मद पर भी असर पड़ेगा दोस्तों यह दिन आपको भागे का शाथ मिलने वाला है दोस्तों यह समें आपको सितारों के फेवर के साथ ही कई तरह के संसाधन भी मिलेंगे सहीश मद पर आपके पाश आपकी जरुद के संसाधन प्राप्ट भी हो जाते हैं दोस्तों यश्मे कमी केवर इस विचार में है कि जीवन में आप जो पाना चाहते हैं उसके लिए बहुत मेहनत करने पड़ेगी दोस्तों करियर की गर बात करें तो कारी शितर में आज नया कॉंटेक्ट मिलने के अशार हैं इस अवसर को जाने नो दें दोस्तों यश्मे योजनाओं पर काम करते हैं अपने विवरन पर ध्यान दें अगर आपकी लव लाइफ की बात करें तो आपको अपने पिरितम को आवश्यक होने पर कुछ आर्थिक अथवा मानशिक साहता भी देने पर सकती है क्योंकि संबता हुए मानशिक तोर पर कुछ कमजोर महसूद करेंगे या उन्हें धन की आवश्यकता भी होगी दोस्तों यश्मे पिरिजनों से अपनी बात सेर करने में जीजक नो करें उनसे आज फूरा सहयोग मिलेगा दोस्तों हेल्थ की बात करें तो वयाम आरम करने से पहले किसी अक्सपर्ट की सलाह अवश्यले दोस्तों यश्मे स्वास ज्यांच के लिए अपने चिकत सक से मिलें ताकि आप खराब अस्तर पर बढ़ने से पहले समावित खत्रों को पकड़ लें दोस्तों आज के दिन आपका भागिशाली रंग रहेगा हरा और भागिशाली अंक रहेगा पांच दोस्तों आज के दिन व्यक्ति या फिर वस्तु की प्रती स्वामित भाव रखेंगे आप इस भावना की कारण आप परतेग चीज तथा परतेग व्यक्ति को शंदे की नजर से देखेंगे तथा उस शंबन में भी शंदे करेंगे दोस्तों यश्मे परिवार में चिंता उरुत्सा का वातावरन रहेगा संचिप्त में आज का दिन जो है आपके लिए आप पती भरा है अतर दोस्तों यश्मे आपको शाधानी पुर्वग बिताने के लिए गनेश जी का शला है दोस्तों आज की दिन अगर आपके विती सितिकी बात करें तो यश्मे आप जो भी काम कर रहे हैं वह आप में एक नया क्रियेटिविटी लाएगा तकनिकी कारियों से में रशनात्म होने से आपको लक्ष हासिल करने में भी मदद मिलेगा दोस्तों ये चीज आपको और भी अधिक परतिस भरती बना सकता है दोस्तों आज के दिन आपको अपने वरिष्ट में शमानेता मिलने की भी शमाना है ये दोस्तों आज के दिन आपके अपने से बड़े पदों वाले व्यक्तियों से मान परतिस्टा इज़त परसंसा भी मिल सकती है वा दोस्तों आज की दिन अगर आपके रोमांस जुवन साती याने प्रेम संबन्द को लेकर बात करें तो दोस्तों यह दपी आप अपने पीरी का पूरा ध्यान नहीं देंगे कि आप उसे चोड तो नहीं पहुचा रहे हैं दोस्तों गिनेज जी कहते हैं कि रिष्टे में चीज गलत हो सकती है लेकिन आपको ध्यारी रखने की जरुत है दोस्तों आपको अपने पीरी की नकारतमक भावनाओं को मन की शकारतमक इस्तिती में बदलना होगा दोस्तों आज की देंगर आपकी आर्थिक सिति की बात करें तो अपने टीम के शाथ या फिर अपने गराहों के साथ परमुक ओफिशियल मीटिंग बुलाने के लिए ये दिन सही है ये शफल होगी और आपकी विति इस्तिती में योगदान देगी दोस्तों ये शमिक ग्रेश जी बताते हैं कि महत्मुन कारिक की कारण आपके लिए तनावपूर इस्तिती रह सकती है आप बेटकों में व्यस्त रह सकती है उर्जा के स्तर की कारण आप हर चीज से बहुत यची तरह से निपटने में भी ये शमिश सक्चम होंगे आपको दिन की अंत में ठकने की कोशिश नहीं करनी चाहिए शेहत पर गौर करने की यसमिश जरुत होगी जिन लोगों ने अपना पैसा सटे बाजी में लगा रखा था आज उन्हें नुकसान होने की शंभावना बन रही है तो तो सटे बाजी से दूर रहने की आपको शला दे जाती है अपने मित्रों के माध्यम से आपका खास लोगों से परिशे होगा जो आगे चलकर फाइदे मन रहेगा दोस्तों आपकी मुलाकात एक एसे दोस्ति से होगी जिसे आपका ख्याल है और जो आपको समझता भी है रात को अपिस से घर आते वक्त आपको शाधानी स चाहिए दोस्तों नहीं तो दुरगठना हो शक्ति है और कई दिनों के लिए आप बिमार भी पढ़ सकते हैं मुम्किन है कि आपके माता पिता आपके जीवन साथी को कुछ शांदार असिरबात भी दे सकती है जिनके चलते आपके विवाय के जीवन और भी निखर सकता है द दोस्तों यश्मी आपको कौन वुपायँखों करना चाहिए दोस्तों यश्मी गुरुवार के दिन आप 5kg आटा और 5kg गुड मिला लें और दोस्तों इनकी रोटियां बना लें और उणे उन रोटियों को जो है गाई को खिला दें दोस्तों आख को बताट करने ये आपके घर की द्रीदता शमाप्त होगी और ये दोस्तों आपके आने वाले भष मी बहुती शुद्लिन और संपन रहेगा दोस्तों यह बाई को जरूर करें ये आपके ने भागी शाली होगे और शाथी दोस्तों और ये अधिक जनकारी के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले वीडियो को अधिक से धिक लाइक करें शेयर करें धन्यवाद आपका यश में सुभरे